इस महिने हम कर रहे हैं थ्री टारो कार्ट और एक एंजल मेसेज पर जुलाई 2020 आप अपने जोडियाग जैसे बहुत लोग मुझे पूछते हैं यह कौन से बेसिस पर है तो यह संसाइन बेसिस पर है आपकी संसाइन के अपरिंगली आप यह चेक कर सकते हैं इस महिने थोड़ अपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और से चुने से कनेक्टेड फो लॉट्यों अपने आप लोगों के तीन टारो कार्ट और एक एंजल मेसेज पुलाउट करा है देखते हैं इस महिने टारो और एंजल आपको क्या ग आप बिल्कुल लेफ्ट आउट फील करें बिल्कुल अकेला फील करें आपको लग यार क्यों लोग नहीं समझ पारे मेरी बाते मैं जो बोलने की कोशिश कर रहा हूं या कर रही हूं क्यों मेरी थिंकिंग किसी के साथ भी मैच नहीं हो रही है बहुत मिसंडर्स्टैंडिं आप सही सोच आपको go with the flow नहीं करना है लोगों के साथ चलने के लिए उनकी बातों में आना आपको जरूरी नहीं है I feel आप अपनी बात को weightage दें, importance दें क्योंकि यह आपको आगे जाके तरक्की दिला रहा है जो आपकी thinking है, say for example अगर कोई decision है जो आपको लग रहा है मुझे यहाँ invest कर लेना चाहिए पर आपके surrounding में colleagues, family, partner, whoever आपके बातों पर इस वक्त agree नहीं कर रहे हैं पर यह बता रहा है नहीं, यह आपको heads up दे रहा है आपकी energies को, go ahead, take that decision, आप उसमें success definitely देखेंगे moving on to the card which is justice, यह पता रहा है आपके surroundings में चीज़ें हैं जो आपको ऐसे uncomfortable feel करा रही है आपको ऐसे लग रहा है नहीं यह ऐसा नहीं वैसा होना चाहिए था, it's telling you, जो period है उसे चलने दीजे जादा आपको कैसे कहते है प्रोवोग नहीं करना है किसी को, आप प्रोवोग करे हो तो वो आप ही को नुकसान दे रहा है मैं simultaneously आपको यह भी बोलना चाहूंगी कि इस माईने आपको अपना anger, गुसा, control रखना है जितना आप यह energies को हटा दो, I feel you're fine क्योंक लिए जो anger और aggression आपकी चीजें खराब कर रहा है बनी-बनी जो आपने रहा बनाई हुई है, जो path अपने लिए चूस किया, it could ruin that path so इतना important है कि aggression, गुसा, control रखना है इसमन्द moving on to the last card which is again a very bright positive card यह बता रहा है abundance, you know, आपके life में बहुत abundance आरह है बहुत positivity आरही है, यह मैं new beginnings की भी बात करती हूं हमेशा एमशा एमप्रेस के सार, अगर आप, you know, baby plan कर रहे है, fertility का card है यह बता रहा है definitely, it's on the cards for you so, you know, it's time you leave good vibes to the universe, you tell yourself you're ready to be a mother, you know, it's telling you of course, if you're a male, you can still relate to this card, you can tell the universe that you're ready to be a father it's only telling you, it's about, you know, bringing this new joy into your life and you're ready for it just बहुत अच्छी energies, आपको अपने ले एक बनाना, एक bundle of joy अपने आगे create करना है यह card यह बता रहा है, अगर कोई, you know, financial aspect है, professional life में अमे गान्स दिखा रहा है so it's talking about profits, it's talking about abundance, it's talking about fertility, it's talking about new beginnings moving on to the angel message, यह भी बता रहा है, new location अब यह card भी हमें बोल रहा है कि आप कहीं कुछ move out हो रहा हो, कहीं कोई new location है अब यह आपके personal life, professional life, new opportunity भी हो सकता है अगर आप यह सबसे भी relate ना कर पाया है, आप कहें नहीं, यह शायद new idea को जनम दे रहा है कुछ ना कुछ new चीज़, definitely, कुछ movement आपके life में definitely हो रहा है जिससे आपको acknowledge करना चीह, जिससे आपको importance देनी चाहिए यह energy आपके लिए बहुत ही अच्छी energy है, so focus on that and yes, I hope your readings आपको guide करे, madad करे, motivate करे to look forward to new beginnings, to look forward to some great positive energy and yes, that's about it, stay tuned, stay connected for lots more, thank you